नमस्का दोस्तों Mr. Coding चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम alignment group में जो orientation और indent का option आता है उसके बारे में हम सीखने वाले हैं दोस्तों यहाँ पे सीखना सुरू करने से पहले बहुत ही जरूरी बात दोस्तों आप जो भी वीडियो देख रहे हो उस topic के आप practice करना चाहते हो तो आपको क्या करना है आपको हमारे वीडियो की description में जाना है यहाँ पे more option है उस पे आपको click करना है यहाँ पे आपको download the file एक link मिल जाएगी उस पे आपको click करना है link पे click करने से हमारे official website का webpage open हो जाएगा उसमें scroll करके थोड़ा नीचे जाओगा तो यहाँ पे download file है उस पे click करके आप file download कर लीजिए उसमें जो भी topic आप सीखना चाहते हो उसकी notes भी मिल जाएगी और आखिर में practice करने के लिए exercise भी मिल जाएगी अब दोस्तो हम MS Excel के अंदर alignment group के अंदर जो text rotted और indent का option आता है उसके बारे में हम पूरी जानकर यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तो यहाँ पे मैंने MS Excel open कर लिया है और यहाँ पे पहले से ही मैंने इंडिया लिखा हुआ है यहाँ पे दोस्तो हम यह orientation का option है और यहाँ पे Indian का option है यह दो option हम यहाँ पे आत सीखने वाल है दोस्तो orientation का use कdogs है दोस्तो orientation की मदद से हम अपना text जिस direction में लिखा हुआ होता है उसकी direction हम change कर सकते है किस तरह से दोस्तो यहाँ पे दोस्तो इंडिया लिखा हुआ है उसकी direction हमें change करनी है से हमारा जो content है हमारा जो text है उसकी direction किस तरह से होगी उसका sample यहां पर आगे दिया हुआ है अगर दोस्तों आप अपना content left to right cross में रखना चाहते हो तो यहां पर पहला option है angle counter clockwise तो यहां पर आप click करोगे तो हमारा जो content है वो left to right cross में आ जाएगा फिर से हमारा जो content है वो उपर से नीचे की direction में cross में आ गया फिर से हम दोस्तों इसको select कर लेते हैं यहां पर more button पर जाएगे फिर दोस्तों तीसरा option है vertical text अगर आप अपना content vertically एक एक अकसर को vertically लिखना चाहते हो तो इस option पर आप click करोगे तो देखिए दोस्तों पूरा content है वो vertically लिखा हुआ आ गया दोस्तों इसका ने वो vertically अपने आप set हो जाएगा तो यह इसका दोस्तों benefit है यहां पर दोस्तों हम फिर से इस cell को select कर लेते हैं orientation में चले जाते हैं दोस्तों next option है rotate text up इस option से दोस्तों हमारा जो text है वो नीचे से उपर की तरफ लिखा हुआ आ जाएगा यहां पर हम click करेंगे तो दीखिए दोस्तों हमारा जो content है वो नीचे से उपर की तरफ लिखा हुआ आ गया फिर से दोस्तों हम orientation में चले जाते हैं दोस्तों last option है rotate text down इस option से हमारा जो content है वो उपर से नीचे की direction में लिखा हुआ आ जाएगा यहां पर हम click करेंगे तो दीखिए दोस्तों यहां पर लिखा यहां पर दोस्तों यहां पर हमारा जो content है वो उपर दोस्तों यहां पर हमारा जो content है वो उपर से नीचे की direction में लिखा हुआ आ रहा है यह जो effect है वो हमें निकाल देनी है हमारा जो content है वो हमें normal left to right direction में ही लिखना है तो आपको क्या करना है इससे cell को select कर लेना है orientation में जाना है और यहां पर जो भी orientation on होगा उसके आगे आप देखोगे तो थोड़ा सा dark selection रहेगा उस पर जाके आपको click करना है ताकि वो orientation निकल जाए और हमारा जो normal orientation है left to right direction का वो आ जाएगा तो इस तरह से दोस्तों आप text की direction मतलब की orientation change कर सकते हों फिर दोस्तों यहां पर दो option है indent का दोस्तों indent से क्या होता है हमारा जो content है वो cell की border से कितना हमें दूर रखना है कितना हमें पास रखना है वो setting हम indent की मदद से कर सकते हैं दोस्तों यहां पर यह जो स्वराज लिखा हुआ है वो cell की border से थोड़ा नजदिक लिखा हुआ है तो यहां पर यह जो ल और दूर भरह, फिर से हम क्लिक करेंगे तो और ज्यादutan दूर आ रहा है, उस तरीके से अगर आपको यह जो इंडेंट यहां पे है, उसको कम करना है, तो यहां पे आप klik करोboarding तो वह इंडेंट कम हो जाएगा, और फिर से हम कुछ नया लिखते हैं तो वो indent है वो वैसा के वैसा है रहेगा हमारा जो content है वो border से उतनी ही दूर आएगा जितना हमने indent रखा है तो इस तरह से दोस्तो आप cell का content है वो border से दूर रखना चाहते हैं तो indent का option आप उस पे apply कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तो हमने पहले से एक time table बनाई हुआ है इस time table पे दोस्तो हम orientation और indent का option apply करेंगे यहाँ पे दोस्तो यह जो heading लिखा हुआ है उस पे हम orientation apply करेंगे तो यहाँ पे हम यह सभी cell को select कर लेते हैं और यहाँ पे orientation पे click करेंगे और orientation में पहला option है angle counter clockwise उस पे हम click करेंगे तो देखें दोस्तो हमारा जो time table है वो काफी अच्छी तरीके से दिख रहा है और यह जो heading का सभी content है वो cross में लिखा हुआ आ रहा है दोस्तो यहाँ पे आपको एक बात का दियान रखना है अगर आपने cell में border लगाई हुए और आप अपने content का orientation change कर रहे हो बदल रहे हो तो आपकी जो border है वो भी cross में आ जाएगी तो यह बात का आपको दियान रखना है दोस्तो अगर मैं यहाँ पे इस cell को select करूँगा और orientation है वो angle counter clockwise पे click करूँगा तो देखे दोस्तो यहाँ पे cell की border भी cross में आ रहे है जो बाजू में cell है उसके उपर आ जाएगी तो आपको यह बात का दियान रखना है अगर आप orientation दे रहे हो तो border का आपको दियान रखना है यहाँ पे दोस्तो हम इस cell को select करके orientation निकाल देते है तो यहाँ पे दोस्तो हेडिंग के सभी cell को हमने orientation दे दिया है यहाँ पे दोस्तो यह जो subject लिखे हुए है वो cell की border से बहुत ही नजदिक है तो हमें थोड़ा दूर रखना है तो सभी cell को हम select करेंगे और यहाँ पे हम indent increase कर देंगे तो यहाँ पे सभी content है वो cell की border से थोड़ा दूर हो गया तो इस तरग कैसे दोस्तो आप orientation भी set कर सकते हो और indent भी set कर सकते हो एक और example दोस्तो हम देख लेते हैं यहाँ पे दोस्तो हमने कुछ content लिखा हुआ है यहाँ पे department है, serial number है, employee का name है, address है, city और pin code है दोस्तो कई बार क्या होता है, हमारा जो page है, उसकी चोड़ाई limited होती है तो हमारा जो content है, वो page के हिसाब से column में set करना होता है और column की जो width होती है, वो भी हमें कम रखनी पड़ती है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं तो यहाँ पे जो department लिखा हुआ है, उसका orientation हम change कर लेते हैं तो यहाँ पे हम पूरी column को select करेंगे, orientation में जाएंगे और यहाँ पे orientation रखेंगे, rotate text up तो यह जो पूरी column है, उसकी text की direction है, वो नीचे से उपर की तरह भागई अब यहाँ पे हम दोस्तो इस column की width कम कर सकते हैं तो यहाँ पे यह पूरी column है, उसकी width हमने कम कर दी उसी तरीके से दोस्तो हमें और width कम करनी है तो यहाँ पे यह जो name लिखा हुआ है, वो column हम select कर लेते हैं और उसका भी orientation हम rotate text up कर देते हैं तो यहाँ पे सभी text का orientation up हो गया इस column की width कम करने के लिए यहाँ पे हम हमारा mouse लेकर जाएंगे और double click करेंगे तो उसकी भी width कम हो जाएगी तो इस तरीके से दोस्तो orientation change करके हम column की width कम कर सकते हैं और हमारा जो print out में page की width है, उसकी जो चोड़ाई है उसके हिसाब से हम content print भी कर सकते हैं तो यहाँ पे दोस्तो आप इस तरह से orientation और indent का use कर सकते हम नेक्स्ट वीडियो में दोस्तो word break और merge and center के option के बारे में सीखेंगे इसके अलावा दोस्तो आप orientation और indent की practice कर लीजिए ताकि दोनों option आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए और दोस्तो प्रैक्टिस करते समय अगर आपको कोई confusion है, कोई question है तो हमें comment box में बताईए जिसका हम आपको जरूर से solution देंगे दोस्तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you